Hi everyone, welcome to my channel. तो हम लोग पहुँच गए हैं Gwalior के मेले में और ये मेरा फ़र्स्ट टाइम है जब मैं Gwalior का mela देखने आई हूँ। पहले हम लोग Gwalior में जब रहते थे तो यहाँ पे मेला नहीं लगा था दो साल के लिए और फाइनली मैं इस बार जब आई हूँ तो यहाँ पे ये मेला लगा हुआ है, तो हम लोग चलते हैं अंदर। तो गाइस आगे जाते हैं हमें ये कश्मीरी शॉप दिखती है जिस पे ये ब्लैक कलर का क्लोथ मुझे बहुत अच्छा दिख रहा होता है, तो हम लोग तुरंत पहुँच जाते हैं उस शॉप पे और एनी के लिए ये ट्राई करते हैं। तो ये मुझे काफ़ी पसंद आया है और हम लोग ये ले लेते हैं। ये भैया साढ़े छः सौ रुपये बोलते हैं बट फाइनली ये हमें फाइव हंड्रेड में ये दे देते हैं और हम लोग इसको ले लेते हैं। एनी को अभी इतना पसंद नहीं आ रहा है बट बाद में उसको भी काफ़ी अच्छा लगता है। फिर हम लोग आगे जाते हैं, फिर हमें ये जैकेट की शॉप दिखाई देती है जिस पे हम आ जाते हैं और ये जैकेट्स का प्राइस है सात सौ रुपये। सात सौ रुपये के हिसाब से इनकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी थी। अगर आपको लेना हो तो आप ले जा ले सकते हैं, पर मुझे नहीं लेनी थी इसलिए हम लोग आगे चले जाते हैं। हम लोग आगे जाके देखते हैं स्वेटर्स की शॉप, जहाँ पे मुझे प्लेन स्वेटर लेना था मम्मी के लिए, बट यहाँ पे कोई भी प्लेन स्वेटर हमें नहीं दिखते हैं। तो फिर हम लोग आगे चले जाते हैं, यहाँ पे पूछते हैं तो भैया बोलते हैं कि आगे देख लो। और आगे आते ही ये बच्चों की इतनी ज़्यादा शॉप थी यहाँ पे और एनी हर एक दुकान पे जाके खड़ी हो जाती थी कि उसको लेना है। इस शॉप पे काफ़ी फैंसी स्टेशनरी की चीज़ें थी, तो यहाँ से हम लोग कुछ सामान लेते हैं और फिर उसके बाद हम लोग आगे चलते हैं। Gwalior का mela हम लोग पहली बार देखने गए थे तो हमें समझ नहीं आ रहा था कि हम लोग किधर जाएं, क्योंकि Gwalior का mela स्थल काफ़ी बड़ा है। तो हमें फिर एक अच्छी सी दुकान दिखाई देती है तो हम उसके अंदर चले जाते हैं, जो जहाँ पे रजाई कंबल वगैरह काफ़ी अच्छे अच्छे डिज़ाइन में थे। तो हम लोग यहाँ पे आके भैया से रेट पूछते हैं, तो यहाँ के रेट हमें काफ़ी सही लगते हैं और हम लोग यहाँ से दो रजाइयाँ पसंद करते हैं। फिर रजाइयाँ लेके हम लोग आगे की साइड चलते हैं और देखते हैं कि आगे क्या-क्या है। आगे जाके फिर से ये बच्चे के खिलौने की शॉप आ जाती है। मुझे लग रहा था पूरे मेले में सिर्फ रजाई कंबल और बच्चों के खिलौने की इतनी ज़्यादा दुकानें थी और कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा था, सिर्फ यही दुकानें दिखाई दे रही थी। तो एनी फिर से आ जाती है और यहाँ से ये किचन सेट ख़रीद लेती है और फिर हम लोग आगे जाते हैं तो फिर से एक खिलौने की शॉप है, तो यहाँ से भी एनी दो डॉल ख़रीद लेती है। और फिर हम लोग जाते हैं आगे की तरफ। मुझे कुछ भी समझ नहीं आ रहा था कि कहाँ जाऊँ, बड़ी मुश्किल से मुझे कोई अच्छी शॉप दिखाई देती है तो मैं उसकी तरफ जाती हूँ और ये है बैंगल की शॉप। फाइनली मुझे चूड़ियाँ काफ़ी देर बाद दिखी हैं और यहाँ पे जब मैं पास जाती हूँ तो मुझे कोई भी चूड़ी ढंग से अच्छी नहीं लगती है, तो मैं यहाँ से एक भी चूड़ी नहीं ख़रीदती हूँ और मैं फिर आगे चली जाती हूँ। तो आगे जाके हम लोग पहुँचते हैं ये हर माल दस रुपए की दुकान पे, जहाँ पे बहुत सारी छोटी-छोटी चीज़ें थी जो कि मुझे काफ़ी चीज़ें अच्छी लगी हैं। तो मैंने एनी के लिए दो तीन हेयर बैंड लिए हैं, क्लिप्स वगैरह ख़रीदी हैं। तो दस रुपए में मुझे इनकी क्वालिटी भी अच्छी लगी है। ये एक मिरर ख़रीदा था मैंने यहाँ पे, तो दस रुपए में मैंने छः सात चीज़ें ख़रीद ली थी यहाँ से। फिर मैं आ जाती हूँ दुकान के बाहर और आगे की साइड चलते हैं। मेले में जाओ और बिना स्टील के बर्तन खरीदे आप वापस आ जाओ, ऐसा हो ही नहीं सकता। तो हम लोग पहुँच जाते हैं स्टील की शॉप पे। तो यहाँ से मैं एक कढ़ाई और एक ये डिब्बा, दो चीज़ें ख़रीद लेती हूँ। फिर हम लोग जाते हैं आगे की साइड। आगे एनी यहाँ से जेली वगैरह ख़रीदती है। फिर और हम आगे चलते हैं तो यहाँ पे कुछ ये गुलदस्ते होते हैं जो कि सौ रुपये में दो होते हैं या सौ रुपये में चार होते हैं। और फाइनली हमें भूख आ जाती है और हम लोग गोलगप्पे खाते हैं। गोलगप्पे खाने के बाद हम लोग आगे जाते हैं तो हमें एक ये शॉप दिखाई देती है जिस पे सौ रुपये, दो सौ रुपये, तीन सौ रुपये में सेल लगी हुई होती है। तो हम लोग आगे जाके देखते हैं। यहाँ पे कपड़े एकदम पुराने लग रहे थे सरोजनी की तरह। तो फिर हम लोग यहाँ से कुछ भी नहीं लेते हैं और निकल जाते हैं आगे की तरफ। और आगे ही एक शॉप थी ब्रजवासी का प्रसिद्ध स्पेशल खाना, जो कि बनी बहुत अच्छी थी, पर वहाँ पे उतना ज़्यादा दिख नहीं रहा था कि आइटम होंगे। तो आगे हम लोग को ये गुब्बारा शूटिंग वाली दुकान दिखाई देती है, जहाँ एनी जिद करती है इन्हें गुब्बारा फोड़ने के लिए। तो हम लोग पहुँच जाते हैं इस शॉप पे और यहाँ पे ये निशाना लगाते हैं, जो कि काफ़ी अच्छे निशाने लगाते हैं। उसके बाद एनी जंप कर कर के इनको बैलून बता रही थी और ये उसी बैलून को फोड़ रहे थे। तो काफ़ी अच्छी शूटिंग करी है इन्होंने। और फिर हम लोग चलेंगे आगे की साइड, आगे देखते हैं कि और क्या-क्या है मेले में, क्योंकि यहाँ पे काफ़ी टाइम लग गया था इनको शूटिंग करते हुए और मुझे इतना ज़्यादा मज़ा नहीं आ रहा था और इनका निशाना काफ़ी सही लग रहा था, तो ये उसमें एंजॉय कर रहे थे दोनों। फिर हम आगे की साइड जाते हैं और आगे हमें दिखाई देते हैं कुछ टॉयज़। तो यहाँ से भी एनी कुछ ख़रीद लेती है और फिर हम लोग जाते हैं आगे की साइड, क्योंकि अब मुझे झूलना है झूला और काफ़ी टाइम हो गया मेले में इधर उधर घूमते हुए। अब हम लोग जा रहे हैं झूले की साइड और यहाँ पे ये वाला झूला मुझे झूलने था, जो कि मेरे साथ कोई भी झूलने को रेडी नहीं होता है, तो मैं भी नहीं झूलती हूँ क्योंकि अकेले मुझे भी डर लगता है। तो हम लोग और आगे जाते हैं और भी झूले देखेंगे। तो मुझे यहाँ पे नाव वाला झूला बहुत अच्छा लग रहा था, तो मैं उसी को झूलूँगी। तो आप देख सकते हैं कि ये है वो नाव वाला झूला जो अभी मैं झूलने जाऊँगी और मेरे साथ जाएँगे मेरे पतिदेव, जिनको बहुत डर लगता है झूला झूलने में। देखते हैं कि उनका कैसा रिएक्शन था जब वो झूला झूल रहे थे। तो गाइस आप देख के अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इनको कितना डर लग रहा था। फाइनली झूला झूलने के बाद हम लोग बाहर आते हैं और अब आ जाता है घर आने का टाइम, क्योंकि ठंड भी काफ़ी ज़्यादा हो गई थी और मेले में आओ और सॉफ्टी ना खाओ ऐसा हो ही नहीं सकता। हम लोग हमेशा अपने यहाँ का जब मेला लगता था अजीतमल, घर आने से पहले सॉफ्टी खाते हुए आते थे। तो सेम आज हमने फिर से ऐसे ही किया, हम यहाँ से सॉफ्टी लेते हैं और निकल जाते हैं घर के लिए। तो मैं आप लोगों को बता दूँ कि अभी मेला पूरी तरह से भरा नहीं है, मेला अभी भी भर रहा है, वहाँ पे काफ़ी दुकानें अभी खुली नहीं थी। तो बस आप लोग थोड़े दिन बाद मेला देखने जाएँ। गाइस वीडियो अगर पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल को। Thanks for watching.